तो दोस्तों देखिए, आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, झारखंड में लाख टन की कुल लौह अयस्क रिजर्व विकल्पों में सबसे निकट क्या है, आपको ये बतानी है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि छियालीस सौ मिलियन टन इसमें जो है आप लोग का देखिए राइट आंसर होगा, यानी छियासी छियालीस सौ लाख टन इसमें देखिए आप लोग का जो है सही आंसर होगा, ठीक है। और यहाँ मिलियन में अगर यदि आप लोग रहे तो मिलियन आप लोग इसको इसको आप बोल बोल सकते हैं, ठीक है। तो छियालीस सौ मिलियन टन देखिए इसको बोलिए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, लौह अयस्क जो है झारखंड में हेमेटाइट वर्ग का, ठीक है, हेमेटाइट वर्ग का जो है झारखंड में दोस्तों कितना है, तो पैंतालीस सौ छियानवे पॉइंट बासठ मिलियन टन देखिए आप लोग का जो है झारखंड में आप लोग का देखिए हेमेटाइट वर्ग का लोहा है, ठीक है, जो कि 25 पॉइंट कुल भंडारण का देखिए, जो भारत के कुल भंडारण का देखिए 25.70 प्रतिशत है, ठीक है। हेमेटाइट वर्ग का जो है लोहा है झारखंड में पैंतालीस सौ छियानवे पॉइंट बासठ मिलियन टन है झारखंड में, जो कि दोस्तों पच्चीस पॉइंट सत्तर प्रतिशत देखिए इसका जो है हिस्सा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। और यह जो है देखिए आप, आप लोग का हेमेटाइट वर्ग का लोहा है, पश्चिमी सिंहभूम जो है सर्वाधिक हेमेटाइट लो अयस्क का लोहा जो है कि पाया जाता है, ठीक है। इसी तरह दोस्तों देखिए यहाँ पर लो अयस्क का जो मैग्नेटाइट वर्ग की लोहा की बात करें तो झारखंड में दोस्तों ध्यान रखिएगा टेन पॉइंट फाइव फोर टू आप लोग का देखिए आप लोग का जो है झारखंड में हेमेटाइट वर्ग का लोहा पाया जाता है, ठीक है। टेन पॉइंट फाइव फोर टू यानी दोस्तों ये जो है जीरो पॉइंट टेन प्रतिशत के बराबर है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यह जो है दोस्तों पल, पलामू, पूर्वी सिंहभूम जिलों में देखिए पाया जाता है। दोस्तों आप लोग ये ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा जो है भंडारण क्षमता में कोयला का भंडार दोस्तों झारखंड में सबसे ज़्यादा है, ठीक है, जो कि कितना है कोयला का भंडार झारखंड में, तो ध्यान रखिएगा अस्सी हज़ार तीन सौ छप्पन देखिए आप लोग का जो है कोयला का भंडार है झारखंड में दोस्तों, जो कि कुल भंडारण का देखिए जो है सत्ताईस पॉइंट सैंतीस प्रतिशत है, ठीक है, ध्यान रखिएगा यह जो है कोयला भंडार का कितना है सत्ताईस पॉइंट सैंतीस प्रतिशत है, जो कि अस्सी हज़ार तीन सौ छप्पन। तो आप लोग दोस्तों ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा जो है कोयला भंडार आप लोग का जो है झारखंड में है अस्सी हज़ार तीन सौ छप्पन है, ठीक है, जो कि भारत के जो है कुल भंडार का सैंतीस पॉइंट सॉरी सत्ताईस पॉइंट सैंतीस प्रतिशत है, ठीक है। दोस्तों हम लोग चलिए कुछ बात कर लेते हैं, यहाँ पर लोगों को थोड़ा हम रिवीजन कराना चाहते हैं लौह अयस्क के बारे में, ठीक है। देखिए दोस्तों ध्यान रखिएगा सिंहभूम क्षेत्र में जो है लौह अयस्क की प्राप्ति का प्रमुख केंद्र है, जिसका जिसका विस्तार दोस्तों जो कि उड़ीसा के मयूरभंज एवं क्योंझर तक है, ठीक है। देश में जो है हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार की दृष्टि से झारखंड का दूसरा स्थान है, ठीक है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा देश में जो है हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार की दृष्टि से झारखंड का स्थान दोस्तों दूसरा है, ठीक है। यहाँ पर जो है नोआमुंडी की खान एशिया में सबसे लौह अयस्क की सबसे बड़ी खान है, ठीक है। उसे तो उसके बाद दोस्तों ध्यान रखिएगा पश्चिमी सिंहभूम का जो है चिरिया नामक स्थान लौह अयस्क के भंडार की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तो इस सब दोस्तों आप लोग देखिए ध्यान में रखिएगा। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। जितने भी स्टूडेंट JE के लिए तैयारी कर रहे हैं, सुबह के छः बजे आप लोग हर रोज़ यहाँ पर क्लास अभी देखिए दोस्तों, रेगुलर आप लोग सारा झारखंड आप लोग को देखिए रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। और बाकी दोस्तों जितने भी स्टूडेंट्स किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, CGL वाले हैं, क्लर्क वाले हैं, एलडीसी वाले हैं, स्टेनोग्राफर वाले हैं, सब सभी यहाँ पर देखिए आप लोग जो है जुड़ सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है।
हाँ दोस्तों, कांस्टेबल वाले भी यहाँ पर बिल्कुल आप लोग जो है हमेशा तैयारी कीजिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया सेशन चल रहा है सुबह के छः बजे। चलिए सब क्वेश्चन नंबर ये सेकंड देखिए, झारखंड उच्च न्यायालय के निम्नलिखित मुख्य न्यायाधीश में से किसने झारखंड के राज्यपाल के रूप में द्रौपदी मुर्मू को जो है शपथ दिलाई है? तो ये क्वेश्चन का आंसर दीजिए दोस्तों। देखिए, झारखंड उच्च न्यायालय के निम्नलिखित मुख्य न्यायाधीश में से किसने झारखंड के राज्यपाल के रूप में द्रौपदी मुर्मू को जो है शपथ दिलाई है? इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा दोस्तों? बी नंबर, ठीक है, बीरेंद्र सिंह ने देखिए इसको जो है द्रौपदी मुर्मू को जो है राज्यपाल के रूप में शपथ दिलाई है, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, द्रौपदी मुर्मू जो कि मई 2015 में देखिए झारखंड के जो है नौवीं राज्यपाल बनाई गई थी, ठीक है। ध्यान रखिएगा झारखंड के जो है नौवीं राज्यपाल के रूप में देखिए द्रौपदी मुर्मू को जो है बनाई गई थी। और दोस्तों यह जो है देखिए सैयद अहमद के जो है जगह ली थी, ठीक है। झारखंड उच्च न्यायालय के जो है तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश वीरेंद्र सिंह ने देखिए द्रौपदी मुर्मू को जो है राज्यपाल पद की जो है शपथ दिलाई थी। अभी की दोस्तों हम लोग बात करें, अभी आप लोग का जो है राज्यपाल अभी कौन है? रमेश बैस हैं, जो कि दोस्तों ध्यान रखिएगा दसवें नंबर का जो है राज्यपाल हैं, ठीक है। वह देखिए मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन ने देखिए रमेश बैस को जो है राज्यपाल पद एवं गोपनीयता शपथ दिलाई, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, रमेश बैस को जो है दसवें राज्यपाल बने, मुख्य न्यायाधीश जो है डॉक्टर रवि रंजन ने डॉक्टर रवि रंजन ने जो है रमेश बैस को जो है राज्यपाल पद एवं गोपनीयता शपथ दिलाई है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हम लोग यहाँ पर देखिए ये थ्री है। 1907 में जमशेदपुर में पहली आयरन एंड स्टील उद्योग की स्थापना किसने की थी? ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए ये नंबर इसका सही आंसर होगा सर दरोबाजी टाटा, इसमें दोराबाजी टाटा, इसमें देखिए सही आंसर होगा। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा साक्षी जमशेदपुर, ठीक है, साक्षी जमशेदपुर जो कि यहाँ पर देखिए आप लोग का टाटा एंड आयरन स्टील आप लोग का कहाँ पर है, तो साक्षी जमशेदपुर में है। और यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखिएगा 1911 में देखिए लोहा तथा 1914 में देखिए आप लोग का इस्पात उत्पादन जो है शुरू हुआ है, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों 1911 में आप लोग का जो है यहाँ से लोहा और तथा 1914 में ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो है इस्पात उत्पादन शुरू हुआ है। यह पूर्व यह देखिए पूर्वी सिंहभूम जिले में जो है स्वर्णरेखा एवं खरकई नदी के जो है संगम पर स्थित है, ठीक है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, आप लोग या iron and Tata iron steel company कहाँ पर स्थित है, तो यह पूर्वी सिंहभूम जिले के देखिए स्वर्णरेखा एवं खरगई नदी के जो है संगम पर स्थित है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा Tata iron and steel company जो कि देखिए 2000 पहले इसका नाम था दोस्तों देखिए टिस्को, ठीक है, इसको देखिए बदल कर जो है 2005 में बदल करके इसको जो है टाटा स्टील कर दिया गया था, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर आप लोग का ये फोर होगा। पूर्वी सिंहभूम जिले में निम्न में से कौन सी सीमा है? तो चलिए आपको आंसर देना है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। पूर्वी सिंहभूम जिले में निम्न में से कौन सी सीमा है? देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, डॉक देखिए Doclament range, Dalma range, chicken range, उत्तर पश्चिमी रेंज। पढ़े हैं तो जरूर आप लोग आंसर दे पाएंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि समझने की खाली फेर है दोस्तों।
ताकि हम रेगुलर देखिए पढ़ा रहे हैं। दालमा वन्य जीव अभ्यारण्य दोस्तों कल भी हम आपको देखिए रिवीजन कराए थे, आज भी दोस्तों हम इसके लिए क्वेश्चन लेकर के आए, थोड़ा क्वेश्चन घुमा हुआ है और कुछ नहीं है। एग्जाम में इसी तरह क्वेश्चन पूछता है दोस्तों, ठीक है। पूर्वी सिंहभूम जिले में देखिए निम्न में से जो है कौन सी सीमा है, तो यहाँ पर देखिए दालमा रेंज, तो दालमा अभ्यारण्य दोस्तों आप लोग जो है देखिए पूर्वी सिंहभूम जिला में ही स्थित है, आप लोग जान रहे होंगे, ठीक है। दालमा अभ्यारण्य जो कि पूर्वी सिंहभूम जिला में स्थित है, एक सौ तिरानवे किलो, एक सौ तिरानवे किलोमीटर स्क्वायर में देखिए जो है फैला हुआ है, ठीक है। इसकी स्थापना दोस्तों ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में देखिए अब दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना देखिए उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ है। यहाँ पर दोस्तों देखिए हाथी, तेंदुआ, हिरन प्रमुख वन्यजीव यहाँ पर देखिए पाए जाते हैं, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखिए उन्नीस सौ बिरानवे में यहाँ पर देखिए एशियाई हाथियों के लिए जो है संरक्षण के लिए हाथी परियोजना जो है शुरू किया गया, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए गिरिडीह जिला कहाँ स्थित है आपको ये बतानी है। देखिए ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का फाइव है, ध्यान रखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर बी नंबर, ठीक है। लगभग उत्तर, देखिए लगभग उत्तर छोटा नागपुर डिवीजन के मध्य भाग में देखिए आप लोग का जो है गिरिडीह जिला स्थित है। तो आप लोग देख, देख सकते हैं, अब जैसे आप लोग मैप ओपन कीजिएगा दोस्तों ऊपर में ही आप लोग को देखिए लगभग मध्य में आप लोग को जो है गिरिडीह जिला आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। आप लोग लगभग मध्य में देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर बी नंबर इसका सही आंसर होगा। देखिए गिरिडीह जिला की स्थापना हम कल भी आपको बताए थे, चार दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को देखिए गिरिडीह जिला की देखिए स्थापना हुई थी। रेगुलर देखिएगा दोस्तों सारा चीज़ आप लोगों को देखिए यहाँ पर याद हो जाएगा, ठीक है। रेगुलर वीडियो देखिएगा, सारा चीज़ रिविजन करा करा करके हम आप लोग को देखिए याद करा देंगे दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर देखिए गिरिडीह जिला के क्षेत्रफल हम लोग कल भी बात किए थे और आज भी बात कर रहे हैं, चार हज़ार नौ सौ बासठ किलोमीटर स्क्वायर देखिए गिरिडीह जिला का क्षेत्रफल है। दोस्तों ये भी ध्यान रख लिए, ध्यान रखिए प्रमुख खनिज गिरिडीह जिला का क्या कौन कौन सा पाया जाता है, कोयला, अभ्रक, क्वार्टजाइट, ठीक है। क्वार्टजाइट की बात कर रहे हैं दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो कल पढ़े हैं उसको देखिए याद होगा, क्वार्टजाइट की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है गिरिडीह जिला का प्रमुख खनिज कोयला है, अभ्रक है, क्वार्टजाइट है, ठीक है। मतलब ज़्यादातर पाया जाता है दोस्तों, ठीक है। कोयला ज़्यादा पाया जाता है और अभ्रक भी ज़्यादा पाया जाता है, क्वार्टजाइट भी देखिए पाया जाता है आप लोग का गिरिडीह जिला में। प्रमुख पर्यटक स्थल दोस्तों देखिए पारसनाथ, पारसनाथ दोस्तों आप लोग का यहाँ पर पर्यटक स्थल है। उसरी जलप्रपात देखिए आप लोग का जो है गिरिडीह जिला में ही स्थित है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, झारखंड के किस जिले में भारत में धातु कर्म कोयले के सबसे अच्छे गुण है? तो देखिए दोस्तों आपको आंसर ये देना है, सिर्फ देखिए को समझने की फिर अभी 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 हम हालांकि हम आपको आंसर बता दिए हैं इसका। गिरिडीह देखिए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ आपको बताएं कि गिरिडीह जिला में जो है प्रमुख खनिज मतलब कौन कौन सा है, तो यहाँ कोयला है, अभ्रक है, क्वार्टजाइट है, सबसे ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। तो ये उसी तरह मतलब यहाँ उसी यहाँ क्वेश्चन देखिए, वही क्वेश्चन देखिए आप लोग का रिपीट हुआ है कि झारखंड के किस जिले में जो है भारत में धातु कर्म कोयले की जो है सबसे अच्छे गुण है। तो बिल्कुल दोस्तों इसका जो है ए नंबर सही आंसर होगा, गिरिडीह जिला, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह करके आप लोग जो है रेगुलर पढ़िए, अलग अलग क्वेश्चन आप लोग को मिलेगा तो अलग अलग ढंग से आंसर देखिए आप लोग का जो वही रहेगा, लेकिन क्वेश्चन अलग मिलेगा दोस्तों, जो कि एग्जाम में पूछा जाता है ये सब क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम, एग्जाम टाइप का क्वेश्चन लेकर के आते हैं, क्योंकि सब लोग का एग्जाम जो है सामने आ रहा है इसीलिए, ठीक है।
चलिए इसका सही आंसर होगा गिरिडीह। देखिए ध्यान रखिए झारखंड जो है भारत के सर्वाधिक कोयला उत्पादक राज्य है, ठीक है। आपको हम पूरा कोयला वाला रिवीजन थोड़ा हल्का फुल्का कराना चाहते हैं शॉर्ट में। ध्यान रखिए झारखंड जो है भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादक राज्य है। झारखंड जो है राज्य में जो है राज्य में देश के कुल कोयला उत्पादन का दोस्तों ध्यान रखिएगा अठारह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत उत्पादित किया जाता है, ठीक है। झारखंड राज्य में दोस्तों देश के जो है कुल कोयला उत्पादन का अठारह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत उत्पादित किया जा उत्पादित किया गया है, ठीक है, झारखंड में। राज्य के देखिए कुल कोयला उत्पादन का लगभग पंचानवे प्रतिशत उत्पादन दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र में होता है। सर्वप्रथम कोयला खनन का दोस्तों काम जो है दामोदर घाटी निगम क्षेत्र के अंतर्गत जो है झरिया से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों सर्वप्रथम कोयला खनन का जो है काम दामोदर घाटी निगम क्षेत्र के अंतर्गत झरिया में देखिए स्टार्ट हुआ है, ठीक है। कुल दोस्तों आप लोग का कोयला खदान की बात करें तो झारखंड में एक सौ बत्तीस है, ठीक है। ध्यान रखिए कुल खदान आप लोग का झारखंड में कितना है तो एक सौ बत्तीस खदान है। देखिए उत्पादन में दोस्तों तो आप लोग का जो है झरिया सबसे ज़्यादा मतलब सबसे ज़्यादा कोयला उत्पादन में आगे है। उस क्षेत्रफल में दोस्तों देखिए आप लोग का कोयला कोयला का देखिए मतलब सबसे मतलब ज़्यादा कर्णपुरा दोस्तों देखिए आप लोग का जो है क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। मतलब दोस्तों मेरा बोलने का मतलब है कि देखिए उत्पादन के दृष्टि में जो है झारखंड का सबसे बड़ा कोयला खान आप लोग का झरिया है दोस्तों, और क्षेत्रफल की दृष्टि से मैं देखिए सबसे बड़ा कोयला की खान देखिए कर्णपुरा है आप लोग का, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए झारखंड की जनजातीय जनसंख्या मुख्यतः किस धर्म का जो है पालन करती है, आपको ये बतानी है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए आंसर दीजिए इसका। झारखंड की जनजातीय जनसंख्या मुख्यतः किस धर्म का जो है पालन करती है, तो यहाँ पर देखिए हिंदू धर्म, इसमें जो है सही आंसर होगा बी नंबर, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों जो कि क्वेश्चन नंबर आप लोग का ये सेवन है, बी नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। देखिए जनजातीय की जो है कुल जनसंख्या आप लोग का कितनी है दोस्तों झारखंड में, जो कि दोस्तों छियासी लाख पैंतालीस हज़ार बयालीस आप लोग का देखिए जनजातीय कि आप लोग का जो है कुल जनसंख्या है झारखंड में, जो दोस्तों झार जो राज्य की देखिए कुल जनसंख्या का आप लोग का छब्बीस पॉइंट दो प्रतिशत है, ठीक है। और दोस्तों यहीं पर देखिए आदिम जनजाति की कुल जनसंख्या आप लोग का कितनी है, तो ध्यान रखिएगा एक लाख बानवे हज़ार चार सौ पच्चीस देखिए आप लोग का जो है झारखंड में आदिम जनजाति की जनसंख्या है, जो कि दोस्तों देखिए जीरो पॉइंट वन टू प्रतिशत के देखिए बराबर है, ठीक है, जीरो पॉइंट। चलिए क्वेश्चन नंबर ए एट है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। देखिए गरुड़ पुराण में निम्न में से कौन सी पेंटिंग भी मिलती है, आपको ये बतानी है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर सी नंबर होगा, देखिए इसका राइट आंसर होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, गरुड़ पुराण में जो है निम्न में से कौन सी पेंटिंग मिलती है, तो देखिए पाइतकर, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आप लोग का पतिकार दोस्तों, जो कि देखिए एग्जाम में देखिए कैसे आप लोग का ऑप्शन दिया हुआ रहता है, तो ऑप्शन को देखिए आप लोग को समझना होगा दोस्तों। इसको देखिए पतिकार यानी दोस्तों देखिए इसको जो है पाइतकर चित्रकला भी कहा जाता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, पाइतकर इसको जो है कहा जाता है, ठीक है। या जो है इस चित्रकला के बारे में हम आप लोग को देखिए काफ़ी बार रिवाइज करा चुके हैं। आप लोग इसके बारे में हम एक गाँव आपको देखिए बताए थे आमादुबी दोस्तों, जो कि देखिए सिंहभूम जिला में स्थित है। गांव में देखिए अत्यंत पर यह जो चित्रकला है अत्यंत प्रसिद्ध है दोस्तों इस गांव में, ठीक है, आमादुबी गांव में सिंहभूम जिला में, ठीक है। इसे जो है झारखंड का स्क्रॉल चित्रकला भी कहा जाता है।
इसकी शुरुआत दोस्तों देखिए सबर जनजाति द्वारा जो है की गई थी। इसे भारत का सबसे पुराना आदिवासी चित्रकला माना जाता है, ठीक है। इसमें दोस्तों इसके माध्यम से जो है जीवन के बाद होने वाली घटनाओं का जो है वर्णन किया जाता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, गरुड़ पुराण में जो है निम्न में से कौन सी पेंटिंग मिलती है, यहाँ पर देखिए पायतकर इसका जो है सही आंसर होगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आप लोग का नाइन है, झारखंड की प्रथम राजभाषा कौन सी है, चलिए आपको ये बतानी है। तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा झारखंड की जो है प्रथम राजभाषा आप लोग का हिंदी है, जो कि आप लोग देखिए जान रहे हैं। लेकिन दोस्तों देखिए इसके अलावा झारखंड की जो है द्वितीय राजभाषा कौन सी है हमको, हम आपको देखिए ये भी बताएंगे। तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा ए नंबर, ठीक है। प्रथम राजभाषा आप लोग का सिर्फ एक ही है, हिंदी, ठीक है। लेकिन द्वितीय राजभाषा दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा सोलह द्वितीय राजभाषा है झारखंड की, ठीक है। कौन सी है, तो उर्दू है, संथाली है, बांग्ला है, उड़िया है, मुंडारी है, हो, खड़िया, कुड़ुक, कुरमाली, खोट्ठा, पंचपरगनिया, नागपुरी, मगही, भोजपुरी, मैथिली, अंगिका, ये सब देखिए आप लोग का जो है झारखंड की द्वितीय राजभाषा है दोस्तों, ठीक है। आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन आप लोग का ये ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर टेन है, झारखंड अपने राज्य की सीमा कितने राज्यों के साथ साझा करता है? तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सब पाँच, ठीक है। ए नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। कौन कौन राज्य से दोस्तों साझा करता है बता सकते हैं क्या? देखिए यहाँ पर जो है आप लोग का होगा बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा तथा पश्चिम बंगाल के साथ, ठीक है। जो कि देखिए झारखंड के जो है उत्तर में आप लोग का बिहार राज्य स्थित है, दक्षिण में उड़ीसा है, पूर्व में देखिए पश्चिम बंगाल है, पश्चिम में दोस्तों जो कि छत्तीसगढ़ है और पश्चिमोत्तर में जो है उत्तर प्रदेश है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, दामोदर नदी की, की दामोदर नदी की कुल लंबाई कितनी है आपको ये बतानी है। देखिए इसका सही आंसर होगा पाँच सौ बानवे किलोमीटर, इसका जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। दामोदर नदी की जो है कुल लंबाई आप लोग का जो है पाँच सौ बानवे किलोमीटर इसका सही आंसर होगा, ठीक है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा दामोदर नदी के बारे में रेगुलर आप लोग को रिवाइज करा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ये जब भी आप लोग का एग्जाम होगा फर्स्ट शिफ्ट में ही आप लोगों को देखिए इस तरह का क्वेश्चन आप लोग को दामोदर नदी से देखने को मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों देखिए ज़्यादा चांस रहता है दामोदर नदी से आप लोग का जो है क्वेश्चन आने का एग्जाम में, ठीक है। तो क्योंकि आप आप लोग का एग्जाम नज़दीक आ रहा है तो इसलिए ये सब रिवाइज रिवाइज कराना आप लोग का जो है जरूरी जरूरी है। तो चलिए हम लोग पूरा रिवाइज करते हैं दामोदर नदी के बारे में। इसका देखिए पाँच सौ बानवे किलोमीटर इसमें जो है सही आंसर होगा। ध्यान रखिए जो कि तीन सौ अड़सठ मील है, ठीक है। पाँच सौ बानवे किलोमीटर मील में देखा जाए तो तीन सौ अड़सठ मील है, ठीक है। और झारखंड में दोस्तों देखिए इसकी जो है कुल लंबाई दामोदर नदी की कितनी है, तो देखिए दो सौ नब्बे किलोमीटर जो है झारखंड में कुल लंबाई है दामोदर नदी की, ठीक है। झारखंड की जो है पूर्व यह जो है दामोदर नदी झारखंड की पूर्ववर्ती दक्षिणावर्ती नदी है, ठीक है। यह दोस्तों देखिए टोरी, लातेहार, छोटा नागपुर पठार से यह देखिए निकलती है और जाकर के हुगली नदी पश्चिम बंगाल के निकट यानी कोलकाता में जाकर के जो है कोलकाता, पश्चिम बंगाल कोलकाता के निकट जाकर के मिल जाती है हुगली नदी में, ठीक है। इसकी अफवाह क्षेत्र के देखिए बात करें दामोदर नदी की, दोस्तों ध्यान रखिएगा अफवाह क्षेत्र इसका बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर है। देखिए ये जो है कौन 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 से क्षेत्र से गुजरती है, हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद, बोकारो, लातेहार, रांची, लोहरदगा। दोस्तों आप लोगों को यदि अफवाह क्षेत्र याद नहीं रहता है, हम आप लोगों के लिए एक ट्रिक लाए हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। एल जी H D B L R, ठीक है। ये देखिए अफवाह क्षेत्र याद करने का ट्रिक है, सिंपल सी क्या है, एल जी टी वी लगाएं, एच डी में देखिए बेंगलोर का मैच, ठीक है, बी एल आर यानी बेंगलोर दोस्तों, ठीक है। एल जी टी वी लगाएं, एच डी, एच डी में देखिए बेंगलोर का मैच, तो बिल्कुल दोस्तों एल से देखिए लातेहार, जी से गिरिडीह, एस से हजारीबाग, डी से धनबाद, बी से देखिए बोकारो, एल से लोहरदगा, आर से रांची, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है अगर यदि आप लाते एल से लोहरदगा पहले बोल लीजिए या फिर लातेहार बोल लीजिए, कोई भी आप लोग को याद रखने से मतलब है, याद रखिए। L G S, L G T V लगाएं, एच डी, एच डी में देखिए बेंगलोर का मैच, ठीक है। तो अफवाह है, इसका अफवाह क्षेत्र आप लोग का जो है आसानी से याद रह जाएगा, ठीक है। चलिए हम बात, बात करते हैं तो सहायक नदियाँ झार दामोदर नदी की। देखिए आप लोग का जो है बराकर है, बोकारो है, कोनार है, जमुनिया है, कतरी है, भेड़ा, ये सब देखिए सहायक नदियाँ हैं जो कि आसान है। अगर यदि याद नहीं रहता है तो कमेंट कीजिए, इसके भी हमको जो है शॉर्ट ट्रिक आपको हम बता देंगे। चलिए बात करते हैं दोस्तों दामोदर नदी जो है रांची तथा हजारीबाग पठार के बीच दामोदर नदी का द्रोण, दामोदर नदी द्रोणी का निर्माण करती है, ठीक है। ध्यान रखिए दोस्तों, दामोदर नदी रांची तथा हजारीबाग पठार के बीच दामोदर नदी द्रोणी का निर्माण करती है, ठीक है। दामोदर नदी में दोस्तों और क्या छूट रहा है, देखिए दामोदर यह देखिए सर्वाधिक प्रदूषित नदी है, ध्यान रखिएगा सबसे लंबी एवं सबसे बड़ी नदी दोस्तों आप लोग का देखिए दामोदर नदी है। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, झारखंड की कौन सी नदी सोन नदी के सोन नदी भी देखिए कहा जाता है, सॉरी सोने का नदी कहा जाता है। देखिए इसका सही आंसर होगा स्वर्णरेखा को देखिए झारखंड का जो है सोने का नदी जो है कहा जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का ट्वेल्व है दोस्तों। तो ध्यान रखिए दोस्तों इस नदी की जो है रेत में सोना का अंश पाया जाता है। यह नदी देखिए झारखंड से होकर उड़ीसा में प्रवेश कर जाती है, ठीक है। यह नदी झारखंड से होकर उड़ीसा में प्रवेश कर जाती है, जहां यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। बंगाल की खाड़ी में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली यह झारखंड की एकमात्र नदी है दोस्तों, ठीक है। इसकी उद्गम की बात करें तो यह जो है स्वर्णरेखा नदी दोस्तों आप लोग का कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों नगड़ी रांची, छोटा नागपुर पठार रांची से देखिए जो है निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिल जाती है दोस्तों। कुल लंबाई देखिए स्वर्णरेखा नदी की आप लोग का 470 किलोमीटर कुल लंबाई है। इसकी सहायक नदियाँ दोस्तों देखिए काकरो, कांची, खरकई, जम जमारू, राढ़ू, संजय, ये सब देखिए इसका जो है सहायक नदियाँ हैं। यह किन किन क्षेत्र से होकर गुजरती है झारखंड में? रांची है, जमशेदपुर है, सिंहभूम क्षेत्र है, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, पारसनाथ चोटी जो गिरिडीह झारखंड में स्थित है किस धर्म का जो है पवित्र स्थल है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप लोग आंसर दे सकते हैं इसका। तो इसका देखिए सही आंसर होगा ए नंबर दोस्तों, जो कि जैन धर्म सही आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों यहाँ पर पारसनाथ चोटी को जो है जैन धर्म का मक्का भी कहा जाता है, ठीक है। जैन धर्म का जो है मक्का कहा जाता है पारसनाथ चोटी को।
क्योंकि यहाँ दोस्तों देखिए मतलब पारसनाथ चोटी को जैन धर्म का मक्का जाता है, मक्का कहा जाता है। क्यों दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो है तीर्थकारों में से जैन धर्म के जो है 24 तीर्थकारों में से 20 तीर्थकार जो है इसी पहाड़ी पर निर्वाण प्राप्त किए हैं, ठीक है। पारसनाथ पहाड़ियों पर जो है निर्वाण प्राप्त किए हैं। यहाँ पर दोस्तों जो है यहाँ जैनियों के तेईसवें तीर्थकार पार्श्वनाथ का निर्वाण दोस्तों जो कि सात सौ सत्रह ईस्वी में हुआ है, ठीक है। पार्श्वनाथ का निर्माण जो कि सात सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था, ये पारसनाथ पहाड़ी का जो है निर्माण प्राप्त करने वाले अंतिम तीर्थकार थे दोस्तों। ध्यान रखिएगा, पार्श्वनाथ जो है पारसनाथ पहाड़ी पर निर्माण प्राप्त करने वाले अंतिम तीर्थकार थे। पारसनाथ चोटी का दोस्तों देखिए ऊंचाई की बात करें तो तेरह सौ पैंसठ मीटर देखिए आप लोग का जो है पारसनाथ चोट मतलब इसकी ऊंचाई है पारसनाथ चोटी की, और चौवालीस सौ अठहत्तर फीट दोस्तों, फीट में बात करें तो देखिए चौवालीस सौ अठहत्तर फीट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, पश्चिम से पूरब की ओर झारखंड का विस्तार क्या है आपको ये बतानी है। तो पश्चिम से पूरब की ओर दोस्तों झारखंड का विस्तार आप लोग का देखिए चार सौ तिरसठ किलोमीटर इसमें जो है सही आंसर होगा, ठीक है। आप लोग अक्सर पढ़े होंगे दोस्तों देखिए पूरब से पश्चिम की ओर झारखंड का विस्तार, लेकिन यहाँ पर देखिए उल्टा दिया हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, दूरी तो सेम ही होगी, पूरब से पश्चिम जाए, यहाँ पर देखिए पश्चिम से पूरब आए, दूरी तो सेम ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मतलब इसका सही आंसर क्या होगा, चार सौ तिरसठ किलोमीटर सही आंसर होगा। यहीं पर देखिए उत्तर से दक्षिण अगर यदि हम लोग यहाँ पर देखें तो तीन सौ अस्सी किलोमीटर देखिए झारखंड का विस्तार है उत्तर से दक्षिण में, और यहीं पर पश्चिम से पूरब देखिए आप लोग का जो है चार सौ तिरसठ किलोमीटर। देखिए सुन झारखंड की जो है भौगोलिक दशा की बात करें, झारखंड की जो है भौगोलिक दशा क्या है तो ध्यान रखिएगा सो इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड से पच्चीस डिग्री पच्चीस डिग्री उन्नीस मिनट पंद्रह सेकेंड जो कि उत्तरी अक्षांश है दोस्तों, और वहीं तथा तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से सतासी डिग्री संतावन मिनट, ये देखिए आप लोग का जो पूर्वी देशांतर है, ठीक है। तो ये आप लोग का देखिए झारखंड की भौगोलिक दशा है, ये आप, आप लोगों को देखिए याद रखना है, ध्यान रखिए सो आप लोग का इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड से पच्चीस डिग्री उन्नीस मिनट पंद्रह सेकंड आप लोग का जो है उत्तरी अक्षांश है, और यहीं पर दोस्तों देखिए तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकंड से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्वी देशांतर तक देखिए इसका जो है भौगोलिक सीमा है। झारखंड की दोस्तों देखिए हम लोग बात करें क्षेत्रफल क्या है तो ध्यान रखिए दोस्तों उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर देखिए इसका स्क्वायर झारखंड की जो है क्षेत्रफल है, ठीक है। उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर स्क्वायर जो है झारखंड की क्षेत्रफल है। देश की जो है कुल क्षेत्रफल का टू पॉइंट फोर टू प्रतिशत है दोस्तों, ध्यान रखिएगा देश की कुल क्षेत्रफल का टू पॉइंट फोर टू प्रतिशत है। ग्रामीण क्षेत्रफल की बात करें झारखंड के दोस्तों तो कितनी है तो सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस किलोमीटर स्क्वायर देखिए ग्रामीण क्षेत्रफल है दोस्तों आप लोग का, ठीक है, सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस किलोमीटर स्क्वायर ग्रामीण क्षेत्रफल है। और शहरी क्षेत्रफल की बात करें तो दोस्तों ध्यान रखिएगा सत्रह सौ बानवे किलोमीटर स्क्वायर देखिए आप लोग का जो है शहरी क्षेत्रफल है झारखंड की, ठीक है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, झारखंड की सबसे ठंडी जगह कौन सी है, आपको ये बतानी है। तो देखिए इसका सही आंसर दोस्तों नेतरहाट सी नंबर, ठीक है। झारखंड की जो है सबसे ठंडी जगह कौन सी है, तो नेतरहाट सही आंसर होगा, जो कि सी नंबर। देखिए ये क्वेश्चन नंबर आप लोग दोस्तों फिफ्टीन है, ध्यान रखिएगा। यहाँ का देखिए न्यूनतम तापमान कितना चला जाता है दोस्तों, सात सेवन डिग्री, ठीक है, सात डिग्री आप लोग का देखिए यहाँ पर न्यूनतम तापमान चला जाता है। राज्य में देखिए सर्वाधिक ठंडा महीना जनवरी है। इस दौरान देखिए शीतलहरी चलने, इस इस दौरान दोस्तों शीतलहरी देखिए चलने यहाँ पर जो है स्टार्ट हो जाता है, जिसके कारण दोस्तों पाला गिरता है यहाँ पर, ठीक है। राज्य में दोस्तों देखिए शीत ऋतु आप लोग का जो है स्टार्ट कब होता है, नवंबर से लेकर के फरवरी तक देखिए राज्य में आप लोग का शीतलहरी आप लोग का देखिए स्टार्ट होता है। इस मौसम में दोस्तों ध्यान रखिएगा हल्का फुल्का बारिश होता है, जो कि उत्तर पश्चिमी विक्षोभ के कारण जो है यहाँ पर थोड़ी बहुत बारिश होती है, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ये सिक्सटीन है, शताब्दी स्टेडियम झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर देखिए रांची इसमें जो है सही आंसर होगा दोस्तों डी नंबर। ध्यान रखिए सो रांची में कौन कौन से स्टेडियम है, चलिए हम आपको थोड़ा बताते हैं। देखिए Birsa stadium, Jaipal Singh stadium, MECON stadium, Shatabdi stadium, AstroTurf, क्या बोल रहे हैं दोस्तों ध्यान रखिएगा आप लोगों का, एस्ट्रो एस्ट्रोटोफर, ठीक है, एस्ट्रोटोफर, एस्ट्रो एस्ट्रो टर्फ, एस्ट्रोटर्फ है, ठीक है, एस्ट्रोटर्फ यहाँ पर देखिए ये जो है हॉकी स्टेडियम है, रांची में स्थित है। फिर देखिए J S C A stadium आप लोग का स्थित है, जे एस सी ए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम है, रांची में ही है। खेलगांव स्टेडियम देखिए आप लोग का जो है रांची में है। तो दोस्तों देखिए Birsa Munda stadium, Jaipal Singh stadium, MECON stadium, Shatabdi stadium, Astroturf जो कि हॉकी स्टेडियम है, जे एस सी ए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम और खेलगांव, ये सब देखिए रांची में आप लोग का स्थित है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों देखिए आप लोग का कीनन स्टेडियम जो कि जमशेदपुर में है, यहाँ पर देखिए मदन मदन कुमार सॉरी मोहन कुमार मंगलम आप लोग का जो है मोका बोकारो जिला में स्थित है, ठीक है। तो देखिए सो अगला क्वेश्चन आप लोग का ये क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, ध्यान रखिएगा। झारखंड की कौन सी जनजाति साधारण शिल्पकारों से मिलकर बनती है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा महली, ठीक है, सी नंबर इसका जो है राइट आंसर होगा। देखिए सो महाली जनजाति, जो महाली जनजाति के लोग देखिए बांस की कला में जो है निपुण होते हैं। रिजले द्वारा, किसको बोल रहे हो ध्यान रखिएगा, रिजले द्वारा जो है महाली जनजाति को, महाली जनजाति को जो है पांच उपजातियों में विभक्त किया है, ठीक है। पहला आप लोग का दोस्तों ध्यान रखिएगा बांसफोड़ महाली, जो कि देखिए बांस से टोकरी बनाने टोकरी बनाने का कार्य करती है, ठीक है। तोरी जनजाति दोस्तों ध्यान रखिएगा, तोरी जनजाति देखिए बांस की टोकरी आ, मतलब तोरी जनजाति भी देखिए टोकरी बनाने का जो है कार्य करती है, ठीक है, मतलब महाली भी करती है और तोरी जनजाति भी करती है, ठीक है। दूसरा दोस्तों देखिए ये तो पहला नंबर बताएं बांसफोड़ महाली। दूसरा नंबर देखिए पातर महाली है, जो कि देखिए खेती कार्य करती है। कौन महाली दोस्तों? देखिए पातर महाली है जो कि देखिए खेती कार्य करती है। तीसरा महाली दोस्तों देखिए तांती महाली, ठीक है, तांती महाली जो कि देखिए पालकी ढोने वाले कार्य करती है। चौथा दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा सोलंकी, सोलंकी महाली देखिए मजदूर तथा खेती कार्य करती है, ठीक है। और पांचवा दोस्तों ध्यान रखिएगा महाली मुंडा, महाली मुंडा जो कि देखिए मजदूरी तथा खेती कार्य करती है, ठीक है। इस तरह के पांच उपजातियों में देखिए मतलब इसको विभक्त किया है रिजले द्वारा महाली जनजाति को। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा इस जनजाति को जो है सरल कारीगर कहा जाता है, ठीक है। सरल कारीगर या शिल्पकार के रूप में जो है वर्गीकृत किया गया है महाली जनजाति को, ठीक है। और दोस्तों आप लोग ये भी ध्यान रखिएगा वधु मूल्य देखिए इस महाली जनजाति जो है वधु मूल्य को देखिए क्या कहते हैं तो पौन टाका, ठीक है। वधु मूल्य को देखिए पौन टाका कहते हैं महाली जनजाति दोस्तों, ठीक है। ध्यान रखिएगा महाली जनजाति जो है वधु मूल्य को क्या कहते हैं तो पौन टाका कहते हैं, पौन टाका कहते हैं, ठीक है। वधु मूल्य का जो है पौन टका कहते हैं। और दोस्तों ध्यान यह जो यह जनजाति जो है पंचायत को परगनेत कहते हैं। पंचायत को देखिए क्या कहते हैं तो देखिए परगनेत कहते हैं महाली जनजाति, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है झारखंड में रजरप्पा किस नदी पर स्थित है, आपको ये बतानी है। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, डी नंबर, ठीक है, जो कि यहाँ पर देखिए दामोदर और भैरवी आप लोग का जो इसमें देखिए सही आंसर होगा, ठीक है, डी नंबर। रजरप्पा आप लोग का देखिए किस नदी पर स्थित है तो दामोदर और भैरवी इसमें जो है सही आंसर होगा। ध्यान रखिए सो रजरप्पा स्थित छिन्नमस्तिका देवी का मंदिर आप लोग का स्थित स्थित है रजरप्पा में, जो कि देखिए रामगढ़ जिला में आप लोग का पड़ता है। दामोदर तथा भैरवी यानी भेड़ा नदी पर स्थित है, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है झारखंड में सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है, आपको ये बतानी है। ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का देखिए नाइनटीन है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। झारखंड में सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है तो यहाँ पर देखिए बुंडू इसमें सही आंसर होगा ए नंबर, ठीक है, जो कि ध्यान रखिए दोस्तों यह मंदिर जो है रांची टाटा राजमार्ग पर बुंडू रांची में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर स्थित है बुंडू आप लोग का देखिए कहाँ पर है तो रांची में है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। जो कि आप लोग का देखिए बुंडू, जो कि ध्यान रखिए यह मंदिर जो है रांची टाटा राजमार्ग पर बुंडू रांची में स्थित है। इस मंदिर की जो है खूबसूरती के कारण इसे पत्थर पर लिखी कविता की संज्ञा दी जाती है, ठीक है। इस मंदिर की जो है खूबसूरती के कारण इसे पत्थर पर लिखी गई कविता की नाम जो है दिया गया, ठीक है। इस मंदिर को सूर्य के रथ की आकृति से निर्मित किया गया है। तो इस मंदिर को दोस्तों ध्यान रखिएगा सूर्य के रथ की आकृति में निर्मित किया गया है, ठीक है। निर्माण दोस्तों ध्यान इसका जो है निर्माण कौन किया है सूर्य मंदिर का, यहाँ पर झारखंड में सूर्य मंदिर का निर्माण कौन किया है तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा रांची के जो है एक संस्था ने निर्माण किया, संस्था का नाम क्या है तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा संस्कृत विहार, ठीक है, क्या दोस्तों? तो संस्कृत विहार ये देखिए संस्था का नाम है जो दोस्तों निर्माण किया है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए शिल्पकार, इस मंदिर का देखिए शिल्पकार कौन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों S R N, S R N Kalia, Kalia इसके जो है शिल्पकार थे, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। झारखंड विधानसभा में एंग्लो इंडियन समाज के मनोनीत प्रतिनिधि कौन है? तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, ए नंबर दोस्तों, जो कि ग्लेन जोसेफ ग्लास्टोन, देखिए इसमें जो है सही आंसर होगा। ए नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा, ठीक है। झारखंड के जो है विधानसभा में एक अंगला भारतीय सदस्य को मनोनीत किए जाने का प्रावधान है। प्रथम मनोनीत दोस्तों आप लोग का जो है एंग्लो इंडियन कौन थे, तो जोसेफ पेचेल ग्लास्टिन, ठीक है, जोसेफ पेचेल ग्लास्टिन आप लोग का देखिए प्रथा प्रथम था, ठीक है। और अभी दोस्तों वर्तमान में आप लोगों को जो अभी हम बताएँ ग्लेन जोसेफ ग्लेस्टिन आप लोग का जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड में पेंशन योजना के लाभार्थियों का मिलने वाली संशोधित राशि क्या है? तो देखिए पेंशन योजना के जो है संशोधित राशि आप लोग का देखिए सात सौ पचास रुपये है। पहले दोस्तों आप लोग को देखिए पाँच सौ रुपये मिलता था, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों झारखंड में जो है श्रमिक पेंशन योजना जो कि आप लोग का दो हज़ार सत्रह से देखिए आप लोग का स्टार्ट हुआ है। इस योजना का उद्देश्य दोस्तों देखिए श्रमिक को पेंशन सुनिश्चित करना है, ठीक है। इस योजना के तहत राज्य के श्रमिकों को प्रति माह पाँच सौ रुपये की राशि प्रदान की जाती थी, जिसे दोस्तों एक मई दो हज़ार सत्रह, एक मई दो हज़ार सत्रह यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस से बढ़ाकर अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के दिन, ठीक है, एक मई दो हज़ार सत्रह को जो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के रूप में मनाते हैं, उस दिन से देखिए बढ़ाकर सात सौ पचास रुपये जो है कर दिया है। इस योजना के तहत परिवार पेंशन की जो है राशि, परिवार इस योजना के तहत दोस्तों ध्यान रखिएगा परिवार पेंशन की राशि को जो है, परिवार पेंशन को भी राशि को पहले तीन सौ मिलता था, अब उसको देखिए पाँच सौ रुपये जो है प्रति माह कर दिया गया है, ठीक है, परिवार पेंशन की राशि को। तो दोस्तों मतलब कुल मिलाकर इस योजना के अंतर्गत देखिए दो चीज़ को बढ़ाया गया, जो कि श्रमिक पेंशन योजना को जो है पाँच सौ से साढ़े सात सौ कर दिया गया है, और दूसरा दोस्तों देखिए परिवार पेंशन राशि को देखिए तीन सौ से बढ़ाकर पाँच सौ रुपये जो है प्रति माह कर दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए निम्नलिखित निम्न में से कौन जो है झारखंड राज्य के सर्वाधिक विधानसभा अध्यक्ष के पद पर आसीन रह चुके हैं? देखिए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, इंद्र सिंह नामधारी, इसमें जो आप लोग का देखिए सही आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। यानी आप लोग का देखिए इसका जो है राइट आंसर सी नंबर, ठीक है। यह जो कुल मिलाकर देखिए तीन बार आप लोग का मतलब अध्यक्ष के रूप में देखिए रह चुके हैं। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा तीन बार जो है प्रथम प्रथम विधानसभा अध्यक्ष देखिए आप लोग का इंद्र सिंह नामधारी भी रहे थे। और दोस्तों अभी जो आप लोग का वर्तमान में आप लोग का जो है रविंद्रनाथ महतो है, जो कि जेएमएम पार्टी से है, झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से, जो कि नाला विधानसभा क्षेत्र से देखिए विधायक है।
चलिए अगला क्वेश्चन दिखाते हैं आपको। झारखंड राज्य में कितने उप विभाजन हैं? तो देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो उप विभाजन अगर मान लीजिए आप बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये नया क्वेश्चन होगा उप विभाजन, ठीक है। तो झारखंड राज्य में देखिए कितने उप विभाजन आपको ये बतानी है। देखिए झारखंड में जो 24 जिले हैं और 45 उपमंडल, इसको देखिए उपमंडल भी कहा जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए इसमें 45 आप लोग का जो है उपमंडल है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड के किस जिले में साक्षरता दर सबसे कम है? तो सबका आंसर आना चाहिए। देखिए पाकुड़ इसमें जो है सबसे कम है और सबसे ज़्यादा आप लोग का जो है रांची में है। तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा झारखंड की जो है साक्षरता दर आप लोग का कितनी है, तो छियासठ पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। रेगुलर आप लोग को जो है रिवाइज करा रहे हैं, ठीक है, छियासठ पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है, जो कि देश की, देश में हम लोग देखें इसका स्थान झारखंड का क्या है साक्षरता दर में, तो देखिए बत्तीसवां स्थान है। पुरुष साक्षरता दर दोस्तों आप लोग का झारखंड में क्या है, तो 76.84% है, ध्यान रखिएगा। और महिला साक्षरता दर आप लोग का 55.42% है। सर्वाधिक साक्षरता दर वाला आप लोग का जिला रांची है, कम दोस्तों आप लोग का देखिए पाकुड़ है। अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड में कौन से स्थान को भगवान हनुमान का स्थान, जन्म स्थान देखिए कहा जाता है? तो बिल्कुल दोस्तों सबका आंसर अंजना धाम, इसका देखिए सही आंसर होगा बी नंबर, ठीक है। ध्यान रखिएगा अंजना धाम मंदिर जो कि अंजना ग्राम गुमला में स्थित है। कहाँ पर दोस्तों? तो अंजना ग्राम गुमला में स्थित है अंजना धाम मंदिर, ठीक है। यहाँ जो है देवी अंजना का प्रस्तर मूर्ति स्थापित है। यहाँ जो है देवी अंजना का प्रस्तर मूर्ति स्थापित है। इस मंदिर की जो है तीन ओर नेतरहाट पहाड़ी विस्तार है, ठीक है। इस मंदिर के जो है तीनों ओर नेतरहाट पहाड़ी विस्तार है और जबकि इसके दक्षिण में जो है खरवा नदी अफवाह है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, झारखंड की उत्तर कोयल नदी कहाँ से शुरू होती है? तो चलिए हम आपको बताते हैं उत्तर कोयल नदी के बारे में दोस्तों। यह देखिए आप लोग कहाँ से शुरू होती है, तो ए नंबर देखिए इसका जो है राइट आंसर होगा रांची के पठार के मध्य भाग से, ठीक है, जो कि पिस्का के पास से जो है यह निकलती है। और दोस्तों रांची के जो है पठार के मध्य से पिस्का के पास, ठीक है, निकलती है और यह जाकर के सोन नदी में जो है मिल जाती है। कुल लंबाई दोस्तों झारखंड में इसकी जो है 260 किलोमीटर है इस नदी की, ठीक है। इसको जो सहायक नदी की देखिए बात करें तो औरंगा, अमानत, बूढ़ा नदी इसकी जो है सहायक नदी है। अफवाह क्षेत्र दोस्तों देखिए गढ़वा, पलामू, लातेहार, ये सब देखिए इसके जो है अफवाह क्षेत्र है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी झील धनबाद में है? इसका देखिए सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि तोपचांची झील इसमें जो है सही आंसर होगा। यह झील देखिए 214 एकड़ में देखिए विस्तृत है दोस्तों, ध्यान रखिए यह झील आप लोग का 214 एकड़ में जो है विस्तृत है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का ये है, झारखंड की औद्योगिक राजधानी कौन है, आपको ये बतानी है। तो देखिए ध्यान रखिए इसमें आप लोग का जो जमशेदपुर झारखंड की औद्योगिक राजधानी है, इसकी स्थापना दोस्तों ध्यान रखिएगा 1919 में हुआ था।
ठीक है, जमशेद जी टाटा के, जमशेद जी टाटा ने देखिए इसकी जो स्थापना की थी। इसका पुराना नाम दोस्तों साक्षी है। इसका पुराना नाम क्या है जमशेदपुर की, तो साक्षी इसका देखिए पुराना नाम है, ठीक है, साक्षी। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखें, क्वेश्चन नंबर आप लोग का 29 है, किस अंग्रेज अधिकारी के नेतृत्व में 1821 ईस्वी में अंग्रेजों ने हो क्षेत्र में प्रवेश किया तथा हो लोगों को अंग्रेजी की, अंग्रेजों की अधीनता देखिए स्वीकार करने हेतु विवश कर दिया। तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर 29 है, ए नंबर दोस्तों जो कि कर्नल रिचर्ड देखिए सही आंसर होगा, ठीक है। ध्यान रखिए किस अंग्रेज अधिकारी ने, अधिकारी के नेतृत्व में 1821 ईस्वी में अंग्रेजों ने हो क्षेत्र में प्रवेश किया तथा हो लोगों को अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार करने हेतु विवश किया, कर्नल रिचार्ड अंग्रेज अधिकारी थे। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए, तमाड़ विद्रोह के अंतिम चरण में तमाड़ के किस राजा ने अंग्रेजों से सहायता की मांग की थी? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 30 का ए नंबर ध्यान रखिएगा, राजा गोविंद शाही सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, सारे क्वेश्चन अब हम लोग साइंस का यहाँ पर देखेंगे, कुछ बचा हुआ क्वेश्चन झारखंड का देखेंगे फिर अंतिम में। यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, हाइड्रा और खमीर डैश द्वारा प्रजनन करने में सक्षम है। तो हाइड्रा और खमीर दोस्तों यहाँ पर देखिए मुकुलन द्वारा जो है प्रजनन करने में सक्षम है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, मुकुलन ये देखिए यह, यह जो है एक प्रकार की दोस्तों अलैंगिक जनन है, ठीक है, ध्यान रखिएगा मुकुलन यह एक प्रकार का देखिए अलैंगिक जनन है। अंकुर शब्द जैसे आप लोग सुने होंगे दोस्तों, अंकुर शब्द का अर्थ होता है दोस्तों छोटा पौधा, ठीक है। मुकुलन की जो है प्रक्रिया में एक छोटा अंकुर जनक जीव के शरीर पर विकसित होता है और समय आने पर नए जीव के जो है निर्माण के लिए खुद को जनक जीव से अलग कर लेता है। और हाइड्रा और ईस्ट जिसको हम लोग खमीर भी बोलते हैं, मुकुलन द्वारा जो है प्रजनन करते हैं। देखिए समझ में नहीं आया तो चलिए हम दोबारा रिपीट कर दे रहे हैं, ध्यान रखिएगा सब मुकुलन जो कि आप नाम सुने होंगे, यह एक प्रकार की, एक प्रकार का तो अलैंगिक जनन है, ठीक है। अंकुर नाम सुने होंगे जिसको बुड हम लोग कहते हैं, बी यू डी बुड, ठीक है। अंकुर शब्द दोस्तों का अर्थ होता है छोटा पौधा, ठीक है। मुकुलन की प्रक्रिया में एक छोटा अंकुर जनक जीव के शरीर पर विकसित होता है और समय आने पर नए जीव के निर्माण के लिए खुद को जनक जीव से अलग कर लेता है, ठीक है। हाइड्रा और ईस्ट मुकुलन द्वारा जो है प्रजनन करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 32 देखिए, छवि को रेटिना पर वापस ले जाने के लिए और छवि की स्पष्टता के लिए एक अवतल लेंस ऋण शक्ति को डैश आंखों के समक्ष रखा गया है। तो इसका देखिए सही आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए निकट दृष्टि संबंधी दोष, ठीक है। यहाँ पर देखिए कल भी हम लोग निकट दृष्टि संबंधी से क्वेश्चन लाए थे दोस्तों और आज भी यहाँ पर देखिए लेकर के आए, लेकिन क्वेश्चन अलग है, आंसर देखिए सेम हो रही है। तो देखिए इसमें क्वेश्चन कैसे कैसे जो है पूछा जाता है, बहुत ही ज़रूरी है जानना। यहाँ पर देखिए इसका हम चलिए बात करते हैं सो निकट दृष्टि दोष, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसका हम आपको बताएंगे निवारण, मतलब निवारण कैसे करेंगे, किस कारण से होता है, सारा चीज़ आप लोग यहाँ पर देखिए डिटेल में बताया जाएगा। देखिए निकट दृष्टि दोष दोस्तों, जो कि निकट दृष्टि दोष युक्त नेत्र में किसी दूर रखी वस्तु का जो है प्रतिबिंब दृष्टि पटल यानी जिसको हम रेटिना पर रेटिना बोलते हैं, रेटिना पर देखिए बनकर दृष्टि पटल के सामने जो है बनता है। इस दोष के देखिए उत्पन्न होने के इसमें कई कारण है, ठीक है, जैसे कि अभिनेत्र जो अभिनेत्र लेंस की जो है वक्रता का देखिए अत्यधिक होना, ठीक है, या फिर देखिए नेत्र गोलक का जो है लंबा हो जाना, इस कारण से दोस्तों देखिए अब इसके यह दोष उत्पन्न होता है, ठीक है। यह इसका जो है कैसे निवारण करता है, यहाँ कैसे हो मतलब बढ़िया किया जा सकता है इस दोष का देखिए मतलब किसी उपयुक्त क्षमता के अवतल लेंस, ठीक है, यानी ऋण शक्ति के उपयोग द्वारा जो है इस दोष को जो है दूर किया जा सकता है। तो दोस्तों कौन सा लेंस करेंगे, तो अवतल लेंस का देखिए उपयोग करके जो है इस दोष की जो है दूर हम लोग कर सकते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, संवाहक का प्रतिरोध निम्नलिखित घटकों पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया हुआ है संवाहक की लंबाई, संवाहक का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, संवाहक का तापमान। तो यहाँ पर देखिए आप लोग को आंसर आप लोग को इस तरह का देना है, ए और बी, बी और सी, ए बी सी, केवल सी। तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सी नंबर, ठीक है, यानी ए बी सी इसमें आप लोग का जो है तीनों ही आंसर देखिए आ जाएगा। यानी दोस्तों आप लोग यहाँ पर संवाहक की लंबाई, संवाहक का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल और संवाहक का तापमान, ये तीनों ही आप लोग का जो है सही आंसर हो जाएगा। संवाहक का प्रतिरोध निम्नलिखित घटकों पर निर्भर करता है, तो ये तीनों देखिए आप लोग का जो है सही आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी फोर देखिए, चुंबकीय रे, रेखाएं एक दूसरे के साथ प्रतिच्छेदन नहीं करती है। ये क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी फोर है। तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर ध्यान रखिएगा बी नंबर, जो कि यहाँ पर देखिए सही है, ठीक है। चुंबकीय रेखाएं एक दूसरे के साथ जो है प्रतिच्छेदन नहीं करती है, जो कि बिल्कुल सही है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, एक सामान्य आंख पच्चीस सेंटीमीटर से अधिक निकट की वस्तुओं को स्पष्ट देखने में असमर्थ है क्योंकि आंखों की निश्चित सीमा से बाहर सिकुड़ने में अक्षम है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी फाइव है। इस क्वेश्चन का जो आप लोग का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, डी नंबर, ठीक है, जो कि यहाँ पर देखिए पक्षाम्बिक पेशी, ठीक है, डी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी सिक्स, जल को शीतलक के रूप में इसकी वजह के वजह से प्रयोग किया जाता है। जल को शीतलक के रूप में इसकी वजह से प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी सिक्स है, सही आंसर क्या होगा देखिए, तो डी नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा जो कि उच्च विशिष्ट गर्मी, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, नाभिकीय रिएक्टर में अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है जिसे हटाए जाने की प्रक्रिया शीतलक कहलाती है, ठीक है। इसके लिए दोस्तों जल तथा सी ओ टू उपयोग में लाया जाता है। जल को जो है शीतलक के रूप में उच्च विशिष्ट ऊष्मा होने के कारण प्रयोग में जो है लाया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, दोबारा रिपीट कर दे रहे हैं, नाभिकीय रिएक्टर में जो है अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है जिसे हटाए जाने की प्रक्रिया शीतलक कहलाती है। इसके लिए दोस्तों इसके लिए जो है जल तथा सी ओ टू उपयोग में लाया जाता है। जल को जो है शीतलक के रूप में उच्च विशिष्ट ऊष्मा होने के कारण प्रयोग में जो है लाया जाता है, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए, संयोजी इलेक्ट्रॉन वह इलेक्ट्रॉन होता है, होते हैं जो परमाणु की डैश कक्षा में मौजूद होते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, बी नंबर इसका सही आंसर होगा। सबसे बाहरी देखिए इसका जो है सही है, सही आंसर होगा, ठीक है। देखिए संयोजी इलेक्ट्रॉन वह इलेक्ट्रॉन होते हैं जो परमाणु के सबसे बाहरी कक्षा में मौजूद होते हैं तथा रासायनिक बंधन बनाने में जो है भाग लेते हैं, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन थर्टी एट है, चावल के पानी में क्या होता है? तो ध्यान रखिए इसका जो है ए नंबर इसका सही आंसर होगा स्टार्च, ठीक है। दोस्तों आप लोग देखिए माड़ नाम सुने होंगे, ठीक है, माड़ देखिए जिसको राइस वाटर, ठीक है, जो नाम सुनेंगे आप लोग माड़ में देखिए मतलब स्टार्च, यानी जिसको लोग माड़, इसको इसके स्टार्च जिसको लोग माड़ बोला जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए पाया जाता है। तो देखिए पकाए हुए चावल में से निकला हुआ लसदार पानी माड़ कहलाती है, ठीक है। माड़ अतिसार, यानी देखिए माड़ जो है अतिसार डायरिया के उपचार के लिए देखिए उपयोगी है, उपयोगी है। देखिए इसमें माड़ जो है डायरिया के उपचार के लिए उपयोगी है। माड़ में विटामिन बी, सी, ई तथा खनिज तत्व होते हैं जो त्वचा को जो है सुंदर बनाते हैं। देखिए इसमें दोबारा रिपीट कर रहे हैं, देखिए चावल के पानी में क्या होता है, तो दोस्तों ध्यान रखिए माड़, माड़ दोस्तों जो कि राइस वाटर बोलते हैं, स्टार्च जो कि माड़ पाया जाता है, ठीक है। पकाए हुए चावल में से निकला हुआ लसदार पानी माड़ कहलाती है। माड़ दोस्तों ध्यान रखिएगा अतिसार जो कि डायरिया के उपचार के लिए उपयोगी है। माड़ में विटामिन बी, सी, ई तथा खनिज तत्व होते हैं जो दोस्तों त्वचा को सुंदर बनाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी है, जाइलम मिट्टी से प्राप्त किए गए डैश और खनिजों का संवहन करता है। तो ये क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी है, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी नंबर जो कि देखिए नाइट्रोजन, ठीक है। ध्यान रखिए दोस्तों जाइलम जो है पौधे में पाए जाने वाला एक संवाहक ऊतक है। यह संवहन दोस्तों मंडल के भीतर जो है पाया जाता है। जाइलम का देखिए एक प्रमुख कार्य मिट्टी से प्राप्त किए गए जल और खनिज का जो है संवहन करता है, ठीक है। ध्यान रखिए जाइलम का प्रमुख कार्य क्या है, तो मिट्टी से प्राप्त किए गए जल और खनिज को जो है संवहन करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, वायुमंडलीय हवा में कार्बन के निशान इस रूप में होता है, तो किस रूप में होता है दोस्तों? यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, कोयला है, हीरा है, कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। ये क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी वन है, इसका सही आंसर होगा सी नंबर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। यानी यहाँ पर देखिए ऑप्शन था, क्वेश्चन था कि वायुमंडलीय हवा में कार्बन के निशान इस रूप में होता है, तो यहाँ पर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड में होता है, ठीक है। सी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। ध्यान रखिए वायुमंडलीय हवा में जो है कार्बन के निशापन सी ओ टू के रूप में देखिए होता है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड हम आपको बताएं। वायुमंडल में देखिए सी ओ टू की मात्रा कितनी होती है, तो ध्यान रखें जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत इसमें जो है सही आंसर होगा।
वायुमंडल में देखिए सी ओ टू की मात्रा कितनी होती है, तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर्टी टू देखते हैं। सदिश राशि वह मात्रा होती है जो परिणाम और डैश से वर्णित होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी टू है, सी नंबर इसका सही आंसर होगा। सी नंबर जो कि दिशा, सदिश राशि वह मात्रा होती है जो परिणाम और दिशा में वर्णित होता है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, सदिश राशि वह मात्रा होती है जो परिणाम और दिशा में वर्णित होता है। यह योग के निश्चित नियमों के जो है अनुसार जोड़ी जाती है, ठीक है। ध्यान रखिए, यह जो है योग के निश्चित नियमों के अनुसार जोड़ी जाती है, जैसे बल, वेग, विस्थापन, त्वरण आदि। तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिए, विद्युत धारा जो है, विद्युत धारा, ताप, दाब, इन तीनों में जो है दिशा होती है, फिर फिर भी ये देखिए अदिश राशियाँ हैं। तो आप लोग ये सब दोस्तों ध्यान रखिएगा। जैसे कि हम आपको सदिश राशि दोस्तों हम आपको बताएं, बल, वेग, विस्थापन, त्वरण, ये सब देखिए सदिश राशि है, लेकिन दोस्तों विद्युत धारा, ताप, दाब, इन तीनों में देखिए दिशा होती है, फिर भी देखिए ये जो है अदिश राशि है, ठीक है। तो आप लोग ये सब ध्यान में रखिएगा। सो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, किस तत्व के नाभिक में स्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या को डैश कहते हैं। तो इसका देखिए सही आंसर क्या होगा, परमाणु द्रव्यमान संख्या इसमें जो है सही आंसर होगा, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सो क्वेश्चन नंबर आप लोग का फोर्टी फोर है। यहाँ पर देखिए, जो जीव अपने भोजन के लिए अन्य प्राणियों और पौधे पर निर्भर होते हैं उनको डैश कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी फोर है। देखिए, जो जीव अपने भोजन के लिए अन्य प्राणियों और पौधों पर निर्भर होते हैं तो उन्हें डैश कहते हैं। ये क्वेश्चन नंबर क्या होगा दोस्तों, ये देखिए बी नंबर विषम पोषी होते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसका बी नंबर इसका सही आंसर होगा। तो यहाँ पर एक विषम पोषी या देखिए परपोषी इसको जो है कहा जाता है। ध्यान रखिए जो जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं बल्कि वे अपने भोजन के लिए अन्य प्राणियों और पौधों पर निर्भर होते हैं, उनको जो है विषमपोषी कहते हैं, ठीक है। जैसे मनुष्य, बाघ, हिरन आदि, ये सब देखिए आप लोग का जो है विषमपोषी के अंतर्गत आप लोग का आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है। भोजन डैश भोजन सामग्री के सामग्री को शरीर से बाहर विभाजित करते हैं और फिर अवशोषित करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, बी नंबर देखिए इसका सही आंसर होगा मशरूम, ठीक है। ध्यान रखिए सो मशरूम इसे जो है कुकुरमुत्ता भी कहते हैं। एक प्रकार का देखिए कवक है जो बरसात के दिनों में सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर अनायास, मतलब ध्यान रखिएगा, जो कि सड़े सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर देखिए अनायास ही दिखने को देखने लगते हैं, ठीक है। ध्यान रखिए जो कि कुकुरमुत्ता दोस्तों, जो कि मतलब आप लोग मशरूम दोस्तों आप लोग नहीं, जो कि देखिए बरसात में छोटा छोटा पौधा दोस्तों जो कि सफ़ेद सफ़ेद निकलता है, ठीक है, सड़े गले ऊपर के सड़े गले चीज़ों के ऊपर में, ठीक है, तो उसी को हम लोग जो है मशरूम बोलते हैं, जो मतलब आपको दिख जाता है, ठीक है। यह एक मृतपोषी जीव है जो हरित लवक के अभाव के कारण अपना भोजन जो है स्वयं संश्लेषित नहीं कर सकता है। मशरूम भोजन देखिए, मशरूम जो है दोस्तों ध्यान रखिए, मशरूम भोजन सामग्री को शरीर से बाहर विभाजित करते हैं और फिर देखिए अवशोषित करते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ कुछ क्वेश्चन देखिए आप लोग का Jharkhand Gk का बचा हुआ है, उसको हम लोग देखिए कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ये 46 है। देखिए मुंडारी साहित्य की एक प्रमुख लोक कथा सोसो बोंगा किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये क्वेश्चन नंबर 46 इसमें जगदीश त्रिगुनायत इसमें जो है सही आंसर होगा। देखिए ब्रिटिश सरकार द्वारा इनमें से किस व्यक्ति को Eastern Command Services Selection Board का सलाहकार नियुक्त किया गया था? ब्रिटिश सरकार द्वारा इनमें से किस व्यक्ति को Eastern Command Services Selection Board का सलाहकार नियुक्त किया गया था? ये क्वेश्चन नंबर 47 है, सी नंबर जो कि जयपाल सिंह सही आंसर होगा। 48 देखिए किस वर्ष छोटा नागपुर टेन्योर्स कानून को जो है लागू किया गया? क्वेश्चन नंबर देखिए 48 है, बी नंबर इसका सही आंसर होगा, अठारह सौ उनहत्तर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 49 है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम के तहत भूमि के लगान में परिवर्तन करने हेतु कौन अधिकृत है? तो दोस्तों ये नंबर इसका सही आंसर होगा जो कि जिला उपायुक्त। क्वेश्चन नंबर 50 देखिए संथाल जनजाति के प्रधान ग्राम देवता को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए सी नंबर दोस्तों जो कि जाहिर एरा राइट आंसर होगा सी नंबर, ठीक है। तो चलिए दोस्तों धन्यवाद, जरूर से वीडियो को लाइक करके जाएं और जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, न्यू है तो दोस्तों, ठीक है, धन्यवाद।